हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के जो है एंट्रेंस टेस्ट के जो है कॉम्पिटिशन्स लेवल के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो है CUET 2023 के जो है एग्ज़ाम्स कल से स्टार्ट हो गए हैं। और अगर हम बात करें कल की जो डे वन की जो अटेंडेंस रिकॉर्ड अगर हम बात करें तो 76 परसेंट यानी 76 परसेंट बच्चों ने जो है एग्ज़ाम्स दिया है। तो आपको पता है कि 14 लाख प्लस जो है CUET में फॉर्म्स आए हैं, तो क्या कट ऑफ हाई जाएगी या फिर लो जाएगी, ये डिपेंड करेगा सबसे पहले नंबर ऑफ कैंडिडेट्स, कितने बच्चे एग्जाम्स में अपीयर होते हैं। नॉर्मली यही देखा गया है कि जो है 80 टू 82 परसेंट कैंडिडेट्स ही ओवरऑल जो है अपीयर हो पाते हैं। तो यानी आप ये मान कर चलिए कि जो कंपटीशन है आपका वो 10 टू 11 लैक्स बच्चों से है, ज़्यादा बच्चों से आपका कंपटीशन लेवल जो है नहीं है। दूसरी चीज़, सबसे बड़ी चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि जिस भी यूनिवर्सिटीज़ में आपको एडमिशन लेना है उस यूनिवर्सिटीज़ का आपको सेपरेट फॉर्म फिल करना पड़ेगा और फिर देखना पड़ेगा कि उस यूनिवर्सिटीज़ में कितना कॉम्पिटिशन्स है। जैसे अगर हम बात करें दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ की बात करें, या फिर हम बात करें BHU की, या फिर हम बात करें जामिया की, या फिर हम बात करें जो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटीज़ की, तो इन यूनिवर्सिटीज़ में जो है काफ़ी कंपटीशन रहता है और कई कोर्स में तो बहुत ज़्यादा रहता है। तो डिपेंड करेगा कि आप किस कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं उसके बेसिस पर आपकी जो है कट ऑफ डिसाइड होने वाली है। और अभी CUET के पेपर्स आप लोगों को पता है कि काफ़ी बाकी हैं, तो अगर आपने अभी CUET का पेपर अगर आपका बाकी है, जैसे कि जनरल टेस्ट का अगर बाकी है, इंग्लिश का बाकी है, अभी बाद में है, तो अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को अच्छे से करके जाएं, सेम पेपर पैटर्न जो है आ रहा है एग्जाम्स में, तो यानी अगर उस टाइप के क्वेश्चन आप कर गए तो ईजिली जो है आपका एग्जाम्स जो है निकल जाएगा और एक अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन्स आ जाएंगे। और ध्यान रखना है कि यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म भी आपको फिल करना है। जैसे जैसे यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म निकलते जाएंगे आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। कुछ यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म निकल रखे हैं और कुछ यूनिवर्सिटीज़ के फॉर्म निकलने बाकी हैं, ठीक है। जैसे जैसे फॉर्म्स आएंगे आपको अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.